बगवान महावीर के चर्णों में सत्सत्त वंदन सोच्चा यधम्मं अरिहंत भासियं समाहियं अथपो विसुद्धं तम सत्थानाय जना अनाहो इंदेव देवाहिव आग मिसंती इंदेव देवाहिव आग मिसंती वंदे गुरुरम वंदे भगवान आज जब हम ग्यारे प्रतिमाओं की चर्चा कर रहे थे सबसे पहले मैं अपने गुरुदेव अपने भगवान परम पावन परम किर्पालू तिर्थंकर के प्रतिदिदी आचारी स्री महासर्वन जी को वंदना करता हूं और वंदना करता हूं उन सादू साद्रियों को जो जगा जगा विच्रण कर जगा जगा जिनों ने अपना चत्रुमास कर हम सब का कल्यान किया है इसी स्रिंखला में हमारे आगम निशी प्रोफेशर महंद्र मुनी जिनका चत्रुमास समझिये बिल्ली के भाग का छीका टुटा हो हमें बंबई वाश्यों को मिल गया पिछले कुछ सालों से जो स्वास्थिलाब के लिए बंबई में पधारे हुए हैं आज उनका सानिद्य मिलना यह कई जन्मों के पुन्य कर्मों के उधे कही फल है और साथ में जो बोते हैं चेरी ओंदी आइसक्रीम गुर्देव ने चतुरुमास बनाया चतुरुमास फरमाया 2023 में मुंबई का एक तरफ महेंद्र मुनी का सिक्षण महेंद्र मुनी का निर्देशन महेंद्र मुनी का सानिद्य और महेंद्र मुनी के सुने हुए आगम वा है कि हम कैसे उनकी अध्यर्थ ना करें वंद ना करें अभिवंद ना करें हम सब आतुर है कि में उन्हें ने में रास्ता दिखाया उन्होंने का प्रकृति की कहानी तो उतकर्ष की कहानी है अगर आवशक्ता है तो पुरुशार्थ की अगर अपने गुरु को अपने भगवान को आप सची भक्ती प्रेशित करना चाते हो अभिवंदना करना चाते हो तो ये उतकर्ष की कहानी में लग जाओ जीवन को उतकर्ष के रूप में प्रेशित कर दो तो बहुत क्या करें उन क्लिमेंटेशन एग्जीक्यूशन कंट्रोल इस रूप में किया कि जो नो बिंदों की चर्चा हुई जिसमें एक सबसमय कौंगा उतक्रिष्ट रूप होगा ग्यारय प्रतिमा सुमंगल साधना और ग्यारय प्रतिमाओं कितना सुन्दर चिंतन कि आज प्राय प्राय हम लोग नमारा एक आगम आता है जिसमें उपासक दसांग एक आगम है इसमें भगवान महाविर के उन दस रावकों की चर्चा है जिनोंने ये ग्यारव बारवरत और उसके बाद ये ग्यारव प्रतिमाओं को धारन करके मौक्षिकामी जीव बन गए एका भवतारी बन गए देव लोग में चर्वन किया और एका भवतारी का क्या बोलते हैं अपना जीवन को बना लिया एका भवतारी का उनके जीवन में बंद हो गया किया हम वैसे बन सकते हैं क्या हमारा नाम भी कभी तेरा पंत्र के इतियास में आ सकता कि हम भी प्रतिमाधारी स्रावक थे तो जाने तो सरी प्रतिमाधारी क्या है शरीर के विकारों से दूर रखते हुए, कसायों से दूर रखते हुए, हम कायत सर्ग और ध्यान के द्वारा सुक्ल ध्यान में प्रवेस करें, आत्मा में रवन करें। आपको मैं खली एक बार याद दिला दू कि पहली प्रतिमा दर्शन प्रतिमा थी दूसरी व्रत प्रतिमा थी जामने 12 व्रतों के बारे में खुब चर्चा की डिटेल में दर्शन में समयक्त के बारे में चर्चा की तीसरे में समाईक प्रतिमा की चर्चा की चोथे में परिग्रह का त्याग और प्रेश्य परित्याग प्रतिमा की चर्चा की तो यह सात्वी आट्वी नुवी मध्यस्त प्रतिमा थी आज हम चर्चा करेंगे वो दो उत्कृष्ट प्रतिमा दस्वी और ग्यारवी जो हमें हमारी ग्यारव प्रतिमाओं के एकदम नजदीक ले आ अपनी आत्मा के और तिर्थंकरों की स्तुति में मगन हो जाते हैं आईए वो दस्वी परतिमा है जिसका नाम दिया गया उदिष्ट भक्त परित्याग परतिमा उदिष्ट भक्त परित्याग इस परतिमा में क्या होता है चुकि दस्वी परतिमा है तो मैंने आपको बताया थ कि जितना नंबर की प्रतिमा उतना मा का कालमान होता है तो इसका कालमान है दस मास का यह कालमान होता है उदिष्ट भक्त प्रतियाग प्रतिमा का कि इस प्रतिमा में क्या करता है जो सादक होता है जो स्रावक है वह उसके लिए बनाये गए भोजन को ग्रहन नहीं करता जैसे मारी मुनी चर्या में आते हैं वो सचित का त्याग करते हैं रात्री भोजन नहीं करते हैं लेकिन प्रासुक अहार भी लेते हैं उनके लिए बनाया हुआ न तो वो लेते हैं न उनके निर्देश से कुछ बनाना है न वो कोई निर्देश देते हैं हम अपने लिए जो बनाते हैं उसी में जो हम यथा समिभाग वरत बोलते हैं अपने लिए जो बनाया उसी में से जो प्रासुको जो अच्छी तो उसमें उनको भावना बाते हैं और तो वो क्या करता है दस्मी प्रतिमा में भोजन तो करेगा लेकिन वो भोजन क्या करता है उसके लिए बनाना है और निर्देश देखे अपने लिए भोजन बनवाएगा वो यह नहीं कहता मेरे लिए बनवाओ जोकि दस्मी प्रतिमा में अब धीरे धीरे वह ग्रहस्त को गए कि बाकी समाई कोसुद पवास ब्रह्म चरिये सचित रात्री भोजन यह सारे तो हो चुके समयक्त दर्शन हो गया अब बेसिकली उसको क्या करना है बेसिकली वह ग्रहस्त से बाहर या तो कई मतलब और क्या करते इसमें तो भोजन हो तो भोजन जो घर में बना है वह जिसके वह भावना भाए उसी को ग्रहन करते हैं दूसरा मुंदन करते हैं सादूं का अपने देखते मुंदन यानि सरीर का कोई स्रिंगार नहीं तो कम जबन साल में दो बार मुंदन करवाना जरूरी रहे तो इनमें क्या रहता वो वस्त्र अपना जो भी वस्त्र धारन सपेद वस्त्र धारन करके मुंडन करता है पुरे बाल मस्तफ पर नहीं रखता और दस महनों में दो बार जो दस महने का जो का दो बार तो मुंडन को राना मस्त है सिखा और अत्वा सिखा रखना भी जैसे रहती है यह उसकी तरफ अग्रसित हो रहा है तो इसको हम कहते हैं उद्ष्ट भक्त परित्याग और आए इसके साथ साथ जब हम आप ग्यार्वी प्रतिमा जो हमारी सबसे उत्कृष्ट प्रतिमा है जिसको हम कहते हैं स्रमन भूत प्रतिमा यानि स्रमनों पासक बन जा आचार पालन करता है यानि सादू नहीं पंच महावरत का त्याग नहीं लेकिन मुंडन भी करेगा बंडो पकरन ववेस धारन वैसा ही करता है विक्षा सिर्फ अपने लेकिन विक्षा सिर्फ अपने घर वालों के यह अपने जाती परिचे वालों के यहीं करेगा समाज में व स्रमण भूत यानि स्रमणों पासक बनता जा रहा है तो वह संपन जिसको अपने स्रमणियां के रूप में जिसमों स्रमणियां फिर भी बाहर जा सकती है विक्षा के लिए लिए अपने जाती परिवार वालों के यहां ही विक्षा के लिए जाएगा और जो इसके लिए नहीं बना उसे लेके भोजन करेगा बाकी सारी चर्या मोर और लेस सादू की तरह होती है इसके लिए मैं आपको दो तिन बात और बताना चाहता हूं कि इस प्रतिभास संपन्थ स्रमणों पासक जनरली पूरुस होते हैं कहा जाता है पूरुस के इस्तरियों के लिए यह पालना मु दूसरन उसको गयारवी पृतिमाँ त्याग नहीं करवाते चूकि व्लबले भयास कर लो बारवरत का जहां अगार भी होता है तो पांच साल का बारवरत और कम से कम पचास साल की उमरतों चाहिए क्योंकि 50 साल के नीचे का ब्यक्ति माना जाता पूंत्या ग्हैस्त में है उनसे यह प्याग नहीं पलेंगे या तो मुने दिक्षा ले ले स्रवन रहता हुआ ग्हैस्त में रहता हुआ पालना बड़ा मुस्किल हो जाता है इस बोलके अवशकता है यह विधान बनाया गया कि 50 साल के उम्रक से जादा वाला व्यक्ति पांच पहले बारवरत तो सुरू में धारन कर ले बारवरत को पालेवे पांच साल हो जाए उसका अभ्यास हो जाए दस प्रतिमा तक का अभ्यास हो जाए तब यह ग्यारवी प्रतिमा धारन करे स्रम्ण भूत परिन्मा मतलब इसमें स्रमनों की उत्कृष्ट इस्तिति है इसके बाद आग चाहे तो चेठा गुनस्थान में प्रविश्ष कर सकता है पंच मावरत का पालन करके पंच मावरत का पालन करके मुनी दिक्षण जब लिता है तब और रियां तो मुनी का जीवन का एक मुनी को चर्या कैसे होती है प्रायप्र उसका सारी चर्या मुनी के बरावर होती है उसका दोघता है बन्दोपकरण भी वैसा होता है वेश जो मुनी की तरह धारन करता है फिर बचा क्या फिर बचा क्या सील की नौ बाड को पूरा धारन करके रखता है बाड को मानता है किसी भी तरह का संसारिक सुख सुईदा बहुतिकता अपने जीवन में आसकती नहीं रखता पदार्त में उलस्ता आत्मरमन करता है और साधना करता है बंदोव मैं यह चाहता हूं कि उपकरम जब अगर मुनी महंद्र कुमार जी ने हमारे सामने रखा है गुर्देव की बड़ी कृपा है और हम सब चाहते हैं कि कम से कम मुंबई से प्रतिमाधारी स्रावक बने ग्यार्वी प्रत प्रतिमाधारी स्रावक तो बने प्रारंब करें पहली से दूसरा तीसरा चोथा जिसको जितना बन सके जितनी धार्णा कर सके जितना भीतर संग कल्प कर सके सहीम में अगरसी तो उसके उतनी प्रतिमाधा को धारन करें एक जनरल खाली जिसको बोलते ना यह मौक्षेशन की replacingmade P task अब Ayam it कोई को सी क्या होती है अवशकता है जैसे मैं ने बताया हम प्रतिमा धारी सरावक तो बने जिस जिस प्रतिमा में हमारा मन पर लग जाता है हमारा संकल्ब होता है उस प्रतिमा को धारन करें और अपने आपको यह प्रस्तुत करें लगे मुंबई में गुरुदेव का चतुरुमा स्वा तो सैंकड़ों लोग यह हजारों लोग प्रतिमाधारी स्रावक बने प्रेरनाथी मेहंद्र मुनी की स्रम्ता सिद्ध मुनी का और मुझे मौका दिया गया किसके बारे में मैं आपको बताऊं तो जितनी जितनी प्रतिमा हो सके उतनी उतनी प्रतिमा धारन करें इसी मंगल कामना के साथ मैं चाहता हूं हम सब संकल्पितों के प्रतिमा धारी स्रावग बने और गुरु की कृपा रहे महंद्रमुनी का प्रयास अपल हो ओम अरहम ओम अ ओम आरहांद।